नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. अभी हाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi अमेरिका गए थे, स्टेट विजिट थी। स्टेट विजिट के दौरान उन्होंने joint session of US Congress को भी एक भाषण दिया। उस भाषण के दौरान उन्होंने कहा कि अभी हाल में हिंदुस्तान ने आज़ादी के 75 साल का जश्न मनाया, जो कि हजार साल के फॉरेन रूल या विदेशी राज के बाद आया। अब thousand years of foreign rule, ये उनके एग्जैक्ट अंग्रेजी के शब्द थे। ये उनके पॉलिटिकल रेटोरिक में पहले रहा है। चुनाव के समय में 1200 साल की गुलामी modi जी अक्सर बोलते आए हैं। संघ परिवार की तो राजनीति ही रही है एक तरह से कि मिडिवल पीरियड को फॉरेन रूल कहना, लेकिन ये शायद पहली बार है कि प्रधानमंत्री के तौर पे ये बस स्टेटमेंट दिया गया, और वो भी विदेशी ज़मीन पर और वहाँ के पार्लियामेंट का जो पैरेलल इंस्टीट्यूशन है, यूनाइटेड यूएस का जो कांग्रेस है, वहाँ पे दोनों सद, सदन थे वहाँ पे। तो हम इसके बारे में बात करेंगे, इसके बारे में समझने की कोशिश करेंगे। हमारा अप्रोच ये नहीं रहेगा कि हम पोस्टमार्टम नहीं करेंगे मिडिवल पीरियड का, लेकिन हम इस चीज़ को राजनीतिक तौर पे समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ बात करने के लिए हैं बहुत ही वरिष्ठ पॉलिटिकल साइंटिस्ट maninder nath thakur, जो जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस भी पढ़ाते हैं। तो मनिंद्र भाई, सबसे पहले तो हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद। जैसा कि मैंने अपने इंट्रोडक्शन में कहा कि हमारा अप्रोच ये नहीं है कि हम समझने की कोशिश करेंगे कि भाई फॉरेन रूल था या नहीं था, उसके बारे में बात होगी, लेकिन वो हमारी प्राइमरी एम्फेसिस नहीं है। पहला जो चीज़ हम समझना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री अगर ये बोलते हैं कि हमारी अभी आज़ादी के 75 साल पूरे हुए, जो कि हज़ार साल के फॉरेन रूल के बाद, विदेशी राज के बाद आया, तो इससे उनकी राजनीति के बारे में आप क्या समझते हैं? आपने हिंदुस्तान में राजनीति और धर्म के बीच में उनकी जो इंटर रिलेशनशिप है उसके बारे में आपने बहुत काम भी किया है, आप उस इस सब्जेक्ट के एक्सपर्ट हैं, तो आपकी राय जानना चाहता हूँ।
Thank you नीलांजन भाई। मुझे लगता है कि जब कोई व्यक्ति ये कहता है कि हज़ार साल से हम गुलाम हैं या बारह साल से गुलाम, बारह सौ साल से गुलाम हैं, तो राजनीतिक तौर पे एक गलत स्टेटमेंट है वो।
जी। हम्म।
ऐतिहासिक तौर पे तो गलत है ही है, राजनीतिक तौर पे भी एक गलत स्टेटमेंट होगा, क्योंकि कोई प्रधानमंत्री यदि ये ऑफिशियली कह रहा हो कि हम हज़ार साल से या बारह साल से सौ साल से गुलाम हैं, इसका मतलब है कि ये समाज जो इतना उन्नत समाज रहा है, ये क्या हज़ार साल तक यूँ बैठा रहा?
जी।
कोई स्वतंत्रता आंदोलन नहीं चला यहाँ पे?
जब अंग्रेज़ों के आने के बाद जब से वो आए तब से ही उन्हें भारत में विरोध सहना पड़ा।
हम्म, बिल्कुल।
और तब से ही हमने एक नया समाज गठन करने के लिए आंदोलन किया, सारे लोग एक साथ जुट गए, सब लोग आए।
जी।
तो उतने सालों तक क्या हुआ? तो मुझे लगता है कि ये राजनीतिक तौर पे भी एक ये स्टेटमेंट सस्टेनेबल नहीं है।
जी।
अब यदि आप गौर करें कि हुआ क्या इस दरमियान, जैसा आपने कहा कि पोस्टमार्टम नहीं करेंगे, लेकिन एक पर्सपेक्टिव हमें बनाने की ज़रूरत है, है ना, कि उसमें क्या हुआ।
जी। बिल्कुल बनाना चाहिए, हाँ, समझना चाहिए।
तो आप देखें जब पहली बार गजनी यहाँ आते हैं तो अपने साथ में अलबरूनी को लाते हैं।
जी।
अलबरूनी खुद ही कैदी थे उनके, क्योंकि गजनी ने वहाँ पे जो आक्रमण किया था अपने आसपास में, वहाँ से बहुत से लोग कैदी बनाया था, उसमें अलबरूनी को भी बनाया था।
जी।
और उनसे कहा गया कि आप हमारे साथ चलेंगे, और यहाँ का एक मैपिंग करवाया गया उससे। तो पहला टेक्स्ट था जो उन्होंने प्रोड्यूस किया, जो हिंदुस्तान के नॉलेज ट्रेडिशन का भी मैपिंग था और हिंदुस्तान की संस्कृति का भी मैपिंग था।
हम्म। जी।
ये और एक तरह से कंपैरेटिव रिलीजन का भी वो टेक्स्ट था, क्योंकि जो दूसरी जगह पे जा रहे हैं तो कंपैरिजन कर रहे हैं कि हमारे यहाँ क्या है, यहाँ क्या है।
यहाँ क्या है?
तो वो टेक्स्ट यदि आप देखें तो बड़ा इंटरेस्टिंग टेक्स्ट है वो, जो बार बार ये कहता है कि हिंदुस्तान ज्ञान का सागर है, बहुत नॉलेज यहाँ पे है, लेकिन ये नॉलेज लोग देना नहीं चाह रहे हैं।
हम्म।
पहले शायद इस नॉलेज का आदान प्रदान होता था काफ़ी, लेकिन अभी इन लोगों ने क्लोज़ कर लिया है नॉलेज को। तो ये तो तय है कि जब बाहर से लोग आ रहे हैं और यहाँ पे आक्रमणकारी हैं वो, तो यहाँ के लोगों ने उन्हें आक्रमणकारी की तरह देखा। लेकिन आने के बाद क्या हुआ? आने के बाद यहाँ पर वो रच बस गए। और मैं अक्सर कहता हूँ कि क्लास ऑफ सिविलाइजेशन थीसिस का एक काउंटर थीसिस है, वो है एंटेंगलमेंट ऑफ सिविलाइजेशन, जो सिविलाइजेशन का आदान प्रदान होता है। तो आप यदि गौर करेंगे पूरे उस पीरियड में अलबरूनी से लेकर आप यदि आ जाएं मुग़ल वंश के आखिरी तक में, तो आप देखेंगे दो धाराएं चल रही हैं। एक तो रूलिंग क्लास जो यहाँ का है, जो मुस्लिम रूलर्स हैं, उनके अंदर ये टेंडेंसी है कि उनको रिलीजन फैलाना है, उनको कंट्रोल करना है पॉपुलेशन को, और उनकी अपनी लेजिटिमेसी के लिए।
वो तो अपने पीरियड में जिस तरह से लोग राज करते हैं उसी तरह से करेंगे। हम अपने जो मॉडर्न एरा में जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स हैं उनसे जो एक्सपेक्टेशंस हैं उस पैरामीटर से हम उनको क्यों देखते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल नहीं देख सकते हैं। और वो था, उसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है कि उसमें बारबरिज्म भी था, उसमें स्टेट अथॉरिटेरियनिज्म भी था, लेकिन साथ साथ जो गौर करने की बात यह है कि एक पीपल टू पीपल डायलॉग भी चल रहा था।
जी।
लोगों के बीच में जो एक रिलेशनशिप बन रहा था, वो रिलेशनशिप बार बार उस अथॉरिटेरियन रिजीम को चैलेंज भी करता था। आप देखें जो पूरा सूफ़ी मूवमेंट रहा या जो भक्ति मूवमेंट रहा, इसने अथॉरिटी को चैलेंज किया।
जी।
और जब लोग कहते हैं कि यहाँ इस्लाम पूरा फैलाने की कोशिश की गई, तो आप देखें कि वो कोशिशें दोनों तरफ से हो रही थी।
इस्लाम के साथ एंगेज करके भी होती थी, क्योंकि लोग नए धर्म से एंगेज करते थे और राज से भी हो रहा था।
जी।
लेकिन जो दूसरे तरफ से कोशिश हो रही थी वो फ्रेंडली अटैचमेंट था और इसीलिए बहुत सारी चीज़ों का आदान प्रदान उसमें हुआ। तो इस संस्कृति को यदि हम गुलामी की संस्कृति की तरह देखेंगे तो वो उचित नहीं होगा।
जी।
ये एक तरह से सांस्कृतिक आदान प्रदान की संस्कृति थी और या या मौसम था जिसमें कि लोग एक तरह से आपस में मिलजुल कर चीज़ों को बदल रहे थे, दोनों ही लोग बदल रहे थे। अभी जो लोग भारतीय इस्लाम की बात करते हैं वो बिल्कुल उतना ही सच है कि कितना कुछ इस्लाम में बदला, कितना कुछ हिंदुइज्म में बदला, कितना कुछ सिखिज़्म जब आया तो उसने कैसे दोनों को साथ लिया।
जी।
तो ये संस्कृतियों का आदान प्रदान दुनिया के हर कोने में होता है। जब नया पॉपुलेशन आता है, नई चीज़ें आती हैं, ऐसा कुछ रहा। ठीक उसके विपरीत जब अंग्रेज़ यहाँ आए तो वो एक स्टेट बनाया उन्होंने, जिस स्टेट ने पूरा कंट्रोल किया, मॉडर्न स्टेट था ये। मॉडर्न स्टेट ने लोकल लॉ तक में पेनिट्रेट किया, जबकि उसके पहले के जितने स्टेट्स थे उसने लोकल लॉ को नहीं छेड़ा। लोकल लॉ
लोकल लॉ मतलब समुदाय के अपने जो नियम कानून, जो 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 उस उनके जो अपैरेटस थे, जिस तरह से अपने कम्युनिटीज़ को चलाना, जिस तरह के।
अपना बिल्कुल बिल्कुल उसमें कोई परिवर्तन नहीं आया। नॉलेज प्रोडक्शन वैसा ही होता रहा, समाज वैसा ही चलता रहा, गांव वैसा ही चलता रहा, वहाँ पे कुछ भी नहीं किया गया सिवाय इसके कि एक पावरफुल स्टेट आया, मजबूत राज था, वो युद्ध करता था, युद्ध करता था, खजाना जमा करता था और फिर जो एक फ्यूडल स्टेट का कारोबार होता है वो सब होता था। लेकिन यहाँ के ज्ञान परंपराओं को छेड़ने की कोशिश नहीं की गई। जब अंग्रेज़ आए तो वो एक तरह का एपिस्टमिक वायलेंस था। तो कॉलोनियलिज्म उसको कहते हैं जब कम से कम दो तीन लेवल पे आप देखेंगे डोमिनेशन की प्रक्रिया चलती है। एक तो इकोनॉमी के लेवल, अर्थ, अर्थ के लेवल पे कि पूरी इकोनॉमी आपकी जो है दूसरे समाज की ज़रूरतों के हिसाब से ढाल दी जाती है।
जी।
यानी आपकी क्या ज़रूरत है उसके हिसाब से कोई प्रोडक्शन आप नहीं कर रहे हैं, आप प्रोडक्शन करते हैं दूसरे समाज के हिसाब से और बड़े पैमाने पे यहाँ से धन बाहर ले जाया जा रहा है।
तो हिंदुस्तान में जो कुछ अंग्रेज़ों के समय में जो कुछ इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ वो इसलिए हुआ कि उनकी ज़रूरतों को पूरा किया जाए।
बिल्कुल।
जैसे रेल की जो भी जो डेवलपमेंट की बात करते हैं वो एसेंशियली उनकी इकोनॉमिक नेसेसिटी थी, इसकी वजह से रेलवे नेटवर्क हिंदुस्तान में डेवलप है।
नील की खेती हो, रेलवे नेटवर्क हो, एडमिनिस्ट्रेशन का जो स्वरूप था वो सब एक ऐसे स्टेट का स्वरूप था जिसका मूल उद्देश्य ये था कि यहाँ से धन को बाहर ले जाया जाए। लेकिन जो पूरा मुस्लिम रूल जिसको आप कह सकते हैं, उस पूरे पीरियड में धन यहाँ से कहीं बाहर नहीं गया, बल्कि जो संस्कृति और जो ज्ञान वो लेकर यहाँ आए उससे इसे ही समृद्ध किया गया, चाहे वो आर्किटेक्चर का ज्ञान हो, चाहे वो लैंड मैपिंग का ज्ञान हो, जितना कुछ भी था। तो इसीलिए मुझे लगता है दोनों की तुलना में ऐसा करना उचित नहीं है कि आप उसे कहें कि वो गुलामी का पीरियड था।
जी।
दूसरी बात यह है कि यदि गुलामी का पीरियड है जिसे हम कहते हैं कॉलोनियलिज्म में गुलामी का पीरियड है और जिसमें सिर्फ आर्थिक गुलामी नहीं हुई बल्कि मानसिक गुलामी भी हुई।
हम्म।
एक एपिस्टेमोलॉजिकल वायलेंस जिसको कहते हैं, हमारे सोचने समझने के तरीके पे एक वायलेंस हुआ, ये भी हुआ। तो उससे भी निकलने का क्या तरीका होगा? क्या हम लगातार अगले सौ साल तक, दो सौ साल तक यही कहते रहें कि हम गुलाम थे? मैं इसलिए कह रहा हूँ कोई यदि हमारा लीडर कहीं बाहर जाकर ये कहता है बार बार कि हम गुलाम थे, तो ये बहुत हास्यास्पद लगती है बात।
नहीं नहीं तो आप मतलब आप तो राजनीति शास्त्र के एक्सपर्ट रहे हैं तो वो क्यों कहते हैं? क्या उनको लगता है कि बार बार इसको दोहरा के वो आज के हिंदुस्तान में जो पुराने जो फॉरेन रूलर्स थे, मुसलमान ऑब्वियसली, तो आज के हिंदुस्तान में जो मुसलमान हैं, क्या उनके बीच में एक कनेक्शन एस्टैब्लिश कर रहे हैं और जिसकी वजह से वो हिंदू कंसोलिडेशन की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, जो भाजपा है ये आइडेंटिटी politics पे बेस्ड पार्टी है।
जी।
उसका इकोनॉमिक जो पॉलिसीज़ है वो डेफिनेटली वेलफेयरिज्म का नहीं है।
जी, बोलते ज़रूर हैं,
बोलते ज़रूर हैं, लेकिन जितने भी आर्थिक विशेषज्ञ हैं वो बताते हैं कि भाई ये इनका जो मॉडल है इकोनॉमी का, उस मॉडल में राइट विंग मॉडल इसलिए है कि कैपिटलिज्म की तरफ ये मूव करना चाहता है पूरी तरह से, state capital, state control, state भी कंट्रोल हो रहा है कैपिटल के द्वारा।
कुछ कुछ जो सो कॉल्ड इनके जो वेलफेयर स्कीम्स हैं जिसको टेंजिबल, वो वेलफेयर नहीं है, वो एक तरह से डोल है, मतलब हाँ
एग्जैक्टली, एग्जैक्ट ये बड़ा स्वरूप में परिवर्तन है।
जी।
अब बार बार आप कह, शब्द ही बदल गया है ना, अब आप एक तरह से लाभार्थी हो गए हैं, ये आपका राइट नहीं है, अब आप लाभार्थी हैं, इसका लाभ ले रहे हैं, लाभ ले रहे हैं, जबकि पहले हमारा राइट था वो वेलफेयरिज्म, तो नेचर पूरा बदल गया उसका।
जी, लाभ ले रहे हैं, हाँ
तो अब उसके बदले जो लेजिटिमेसी का इनके पास सबसे बड़ा अस्त्र हो सकता है वो है आइडेंटिटी politics. और आइडेंटिटी politics में जो सबसे बड़ी समस्या है वो है कि आपको एक अदर क्रिएट करना पड़ेगा।
जी।
जितना ही ज़्यादा आप अदर क्रिएट करें उतना ही अपने को कंसोलिडेट कर सकते हैं। और अदर करने क्रिएट करने के कई तरीके होंगे, कल्चर भी होगा, इतिहास होगा, जो एंग्जाइटीज़ हैं उन एंग्जाइटीज़ को आप यूज़ करेंगे। जैसे छोटी सी कोई बात हो गई उसको आप बड़ा करके बताएंगे, ये कम्युनिटी करता ही ऐसे है। सपोज़ कहीं एक घटना घट गई, अब उस घटना में कोई व्यक्ति शामिल है जो व्यक्ति अपराधी हो सकता है, लेकिन अब अब कहा जाए कि नहीं ये ये कम्युनिटी ही ऐसी है, ये समुदाय ही ऐसा है।
चूंकि वो व्यक्ति एक पर्टिकुलर कम्युनिटी से है तो पूरा का पूरा जो कम्युनिटी है वो ही वैसा है, इसीलिए उस किस्म का एक पर्सनालिटी, एक इंडिविजुअल उभर के आया जो ये आ, मतलब वायलेशन कर रहा है कानून का।
बिल्कुल बिल्कुल, ये उसको बताने लगे हैं कि ये पूरी कम्युनिटी का ये नेचर है। तो ये आइडेंटिटी politics की समस्या है।
जनतंत्र के लिए आइडेंटिटी politics एक बड़ी समस्या है, क्योंकि उन्हें बहुमत क्रिएट करना है तो बहुमत क्रिएट करने का तरीका दो ही हो सकता है। या तो आप अपने गवर्नेंस के माध्यम से कीजिए, वेलफेयरिज्म से कीजिए, या लोगों का प्यार जीतिए, लोगों को बेहतर जीवन दीजिए, गवर्नेंस कीजिए, या फिर आप कोई ऐसा इमोशनल मुद्दा छोड़ दीजिए जिस पे कि रीजनिंग बंद हो जाए लोगों की, जिस पे तर्क करना लोग बंद कर दें।
लोगों का प्यार जीती है।
तो आइडेंटिटी politics हमेशा ऐसे मुद्दों को लाता है जिस मुद्दे पे तर्क करना बंद हो जाता है। आप देखेंगे जिस भी तरह का आइडेंटिटी politics दुनिया में जहाँ भी है वहाँ आप देखेंगे तर्क बंद हो जाता है और लोग इमोशन से काम करते हैं। इमोशन का होना अच्छा है, लेकिन इमोशन बहुत आसानी से डाइवर्ट करके वायलेंस की तरफ जा सकता है। तो ये आइडेंटिटी politics की समस्या है कि आपको एक अदर क्रिएट करना पड़ेगा। अब अदर क्रिएट करना खास करके हिंदुस्तान में बहुत मुश्किल है, इसलिए कि हमारा जो हज़ार बारह सौ साल का इतिहास है, इसमें सामाजिक तौर पे एक एंटेंगलमेंट हुआ है। हमारी आर्थिक व्यवस्था में हम एक दूसरे कम्युनिटी से जुड़े हैं, हम सांस्कृतिक रूप से एक दूसरी कम्युनिटी से जुड़े हैं, हम जीवन में एक दूसरी कम्युनिटी से जुड़े हैं। अब उसको आपको सेपरेट करना है, तो सेपरेट करने के लिए आप आइडेंटिटी politics के उन तमाम हथकंडों को अपनाएंगे जिससे हमारे अंदर शक पैदा हो।
माफ़ कीजिए, मैं थोड़ा इंटरप्ट करूंगा। आप जो एंटेंगलमेंट की बात कर रहे हैं, इंटेंगलमेंट को भी तो एक तरह से आप जिसको एंटेंगलमेंट बोलते हैं, इनके जो राजनीतिक, इनकी जो politics है उसके प्रचार में भी तो इसको एक तरह से ऑफेंस के तौर पे देखा जाता है। जैसे एंटेंगलमेंट में सोशल इंटरेक्शन होता है, सोशल इंटरेक्शन में इतिहास में तमाम चीज़ें देखने को मिलती है। इतिहास में हमको देखने को मिलता है कि जो राजा हैं, जो सुल्तान होते थे या बादशाह जो होते थे, वो हिंदुस्तान में दूसरे कम्युनिटी के लोगों में विवाह रचाते थे। तो आज के युग में तो हम लोग पिछले 2014 से तो देख ही रहे हैं, उसके पहले कई सालों से ये लव जिहाद करके, लैंड जिहाद, ये सब चीज़ें जो बोल रहे हैं, जो आपके परिभाषा में शायद एंटेंगलमेंट के एविडेंस होंगे कि मतलब कोई इसमें परहेज नहीं है, अगर एक कम्युनिटी दूसरे कम्युनिटी के साथ इंटरेक्ट करता है, कोई किसी को पसंद करता है, तो शादी रचने में कोई मुझे परेशानी नहीं नज़र आती है। लेकिन उसको फिर जिहाद के फॉर्म में देखेंगे कि अपने में परिवर्तित करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये
बिल्कुल, जैसे देखिए, यदि थोड़ा सा गौर से देखें आइडेंटिटी politics कैसे काम करता है, तो पांच स्टेजेज हैं उसके।
जी। जी।
पहला स्टेज होता है आइडेंटिटी आइडेंटिफिकेशन, कि आप बांग्ला बोलते हैं, मैं भी बांग्ला बोलता हूँ, तो हमारा एक नेचुरल मीटिंग पॉइंट होता है। खास करके यदि हम ऐसी जगह पे हैं जो बंगाली भाषा जगह नहीं है, बाहर हैं, तो और भी ज़्यादा होता है कि हम उसके साथ मिलते हैं।
जहाँ पे हाँ बाहर हैं वहाँ से, हाँ। बिल्कुल।
अब ये बहुत नेचुरल है। फिर हम एक क्लब बनाते हैं कि चलो हम लोग वीकली मिलेंगे, फोर्टनाइटली मिलेंगे, तो मैं इसको कहता हूँ ये आइडेंटिटी फॉर्मेशन है, ये फॉर्म किया हमने एक आइडेंटिटी। फिर होता है आइडेंटिटी कंसोलिडेशन, कि अब हम मिल गए हैं काफ़ी सारे लोग, तो अब अपने इकट्ठा होना चाहिए और अपने इंटरेस्ट को हमें सर्व करना चाहिए।
तो हम लोगों को इकट्ठे होना चाहिए, हमारे कॉमन इंटरेस्ट है क्योंकि ये आइडेंटिटी हमारी है।
एग्जैक्टली. यहाँ तक बहुत नेचुरल है।
जी।
इसके बाद मामला शुरू होता है जब हम आइडेंटिटी politics करते हैं कि अब हमने समझा कि हमारे पास इतने वोट्स हैं तो हमें अब इसको कंसोलिडेट करके इसके आधार पे बार्गेन करना चाहिए। <clears throat> यहाँ पे हम अदर क्रिएट करते हैं और फिर एक कॉन्फ्लिक्ट होता है जहाँ कि हम अदरनेस और भी कंसोलिडेट करते हैं, लोगों को मारते हैं या उनकी चीज़ों को ह्यूमिलिएट करते हैं, तो इससे हम अपने को कंसोलिडेट करते हैं। ये जो दो फेजेज हैं, जो आखिरी दो फेजेज हैं, ये बड़े ख़तरनाक हैं। यहीं पे ये अदर जो है वो क्रिएट होता है। तो आप देखेंगे कि जिस भी कम्युनिटी में, जिस किसको भी देखें, उसमें सर्कल्स होते हैं। एक छोटा सर्कल होता है जो पूरे इतिहास को कम्युनिटी के इतिहास की तरह देखता है, जिसका उद्देश्य है कि हम पूरे समाज में एक ही कम्युनिटी का राज होना चाहिए। और फिर उसके बाद कई सारे सर्कल्स होते हैं जिसमें धीरे धीरे वो डाइल्यूट होता जाता है। और जब कभी ऐसा कॉन्फ्लिक्ट होता है, जब कभी ऐसा क्राइसिस होता है, ये छोटे सर्किल का जो नैरेटिव है वो अपने आप को एक्सपैंड करता है और बाकी सर्कल्स को एनगल्फ करता जाता है।
हम्म।
तो जो कम्युनिटी politics करने वाले लोग हैं वो चाहते हैं कि ऐसे मौके क्रिएट किए जाएं ताकि इस तर्क को हम एक्सपैंड कर सकें, इस नैरेटिव को हम एक्सपैंड कर सकें।
जी।
तो कई बार ऐसा होता है कि जानबूझकर अपने ऊपर ही हमला करवा लेते हैं ताकि हम अपने लोगों को कन्विंस कर सकें कि दूसरा कम्युनिटी हमारे ऊपर हमला कर रहा है। तो ये पूरा politics का डायनेमिक्स फिर वहाँ से शुरू होता है। तो मुझे लगता है कि वहीं आके ये समस्या शुरू होती है कि आप एक अदरनेस क्रिएट करने के लिए जो जो भी स्पेसेस ऑफ एंटेंगलमेंट होते हैं उसको आप ब्रेक करते हैं। और शादी तो सबसे बड़ा वैसा स्पेस है।
जी। जी।
आप देखें कि हिंदुस्तान के इतिहास में दो बड़े ऐसे थिंकर जिनको मारा गया, जिन्होंने इस एंटेंगलमेंट के लिए बहुत काम किया, एक दारा शिकोह थे और एक गांधी थे।
जी।
दारा शिकोह ने किताब लिखी मीटिंग ऑफ टू ओशंस, और उस पर एक फतवा दिया गया कि इनको मारना चाहिए। जिस तरह से दारा शिकोह को मारा गया वो एक ब्रूटल तरीका था, ब्रूटैलिटी उसमें इन्वॉल्व थी।
जी।
उस ब्रूटैलिटी का सीधा मतलब था कि डेमोन्स्ट्रेट करना चाह रहे हैं आप। वैसे ही जैसे गांधी को मारा गया, प्रार्थना सभा में जाते वक्त मारा गया, तो वो एक ब्रूटैलिटी उसमें इन्वॉल्व है।
तो ये दोनों की बात करें, दारा शिकोह और गांधी को आप एक तरह से जक्स्टापोज करें कि दोनों को मारा गया। अब एक विडंबना है कि दारा शिकोह तो जो आ, modi जिस आ, राजनीति, जो हिंदुत्व वाली राजनीति है, उनके लिए तो दारा शिकोह एक तरह से मार्टर थे। गांधी के मृत्यु के बारे में कुछ ज़्यादा बात नहीं होती है। इसके बारे में बताएंगे, एक समझाने की कोशिश कि ऐसा क्योंकि दारा शिकोह को तो एक तरह से आ, मतलब चैंपियन करते हैं, उनको बार बार दिखाते हैं कि एक एक एग्जाम्पल के तौर पर कि देखिए ये कट्टरवाद, कट्टरपंथियों ने क्या किया, दारा शिकोह को मार दिया, मतलब आइडियल मुस्लिम, गुड मुस्लिम।
जी जी, मुझे लगता है कि ये भी एक मिसनोमर है।
जी।
दारा शिकोह हमेशा मुसलमान रहे और उन्होंने जो बात की वो सिर्फ एक डायलॉग की बात की कि डायलॉग कैसे हो सकता है, और उनको मारा जाना डेफिनेटली बहुत गड़बड़ था, लेकिन साथ ही गांधी को मारा जाना भी उसी प्रोसेस का पार्ट माना जाना चाहिए।
जी।
तो दोनों ही जो जिस जिसके चैंपियन दोनों थे वो गुड मुस्लिम हिंदुत्व के चैंपियन नहीं थे, वो गुड मुस्लिम इसलिए थे कि हिंदू मुस्लिम डायलॉग के चैंपियन थे।
जी।
वो डायलॉग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको गांधी रिक्लेम करने की कोशिश कर रहे हैं कि एक डायलॉग का मौसम मौका आना चाहिए जिसमें हम बातचीत करें और एपिस्टमिक डायलॉग हो।
जी।
ये ज्ञान परंपराएं हैं रिलीजन, उनके साथ कैसे बातचीत की जाए। तो मेरे ख्याल से ये डिफ्रेंसिएशन बहुत आर्टिफिशियल है। यदि हम चाहते हैं कि दारा शिकोह को सेलिब्रेट करें और गांधी को नहीं सेलिब्रेट करें, ये अपने आप में कॉन्ट्रडिक्टरी है, क्योंकि दोनों जो हैं।
जी। आप आप सेलिब्रेट करने की बात कर रहे हैं, मैं तो ये कहूँगा कि पिछले नौ साल से 2014 से पता नहीं कितने इंसिडेंट हुए हैं कि भारतीय जनता पार्टी के जो बाकायदा जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या बाकी नेता हैं, कितने लोगों ने एक तरह से रोमांटिसाइज या ग्लोरीफाई किया है नाथूराम गोडसे और बाकी लोग जो उनके साथ षड्यंत्र में इन्वॉल्व थे। विनायक दामोदर सावरकर के, के बारे में हमेशा बहुत ही लॉडिटरी तरीके से बोला जाता है, उनको वीर का दर्जा दिया जाता है, उनको एक तरह से आ, मतलब नेशनल आइकन के तौर पे प्लेस कर दिया गया है। आपने अपनी बातचीत में, हाँ बिल्कुल।
एक छोटी सी बात मैं कहूँगा, ये जो मैंने कहा कि दो छोटे छोटे ग्रुप्स हर एक कम्युनिटी, दोनों कम्युनिटी में हैं, जो औरंगजेब को सेलिब्रेट करते हैं और जो नाथूराम गोडसे को सेलिब्रेट करते हैं,
जी। बिल्कुल। अभी तो मतलब औरंगज़ेब को सेलिब्रेट करें, जो महाराष्ट्र के जो डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने तो ये फ्रेज़ को दोबारा से इस्तेमाल किया कि हिंदुस्तान में अभी भी ऐसे लोग हैं जो औरंगज़ेब के औलाद हैं, और फिर एक तरह से मैसेज भेजा कि हम इनको मतलब ठीक कर देंगे।
ये दोनों में सिमिलैरिटी है कि दोनों ही जो है परपेचुएट करते हैं, दोनों एक दूसरे के पूरक हैं।
जी। दोनों एक दूसरे को परपेचुएट करते हैं क्या?
यही मैं कहना चाह रहा हूँ कि दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, दोनों एक जैसे लोग हैं, क्योंकि दोनों ही जिस चीज़ के खिलाफ हैं वो एक बड़ी चीज़ है जो भारत की सबसे बड़ी संपदा है, वो है dialogue between communities and popular level of dialogue between communities.
जी।
और दोनों ही लोग पॉपुलर रहे, दारा शिकोह भी लोगों के बीच में बहुत पॉपुलर रहे, मुसलमानों के बीच में पॉपुलर रहे, और गांधी भी उतने ही पॉपुलर रहे। तो ये मेरे ख्याल से हिंदुस्तान की जो जनता है उसमें जो एंटेंगलमेंट जिसको बार बार मैं कह रहा हूँ वो इतना मजबूत है कि वो इस तरह के किसी भी प्रयास को फेल कर देता है।
जी, आपने बहुत अच्छी तरह से समझाया इतिहास में, मतलब आपने कोई इतिहास को डिफेंड करने की नहीं कोशिश की। जो इतिहास हुआ है उसमें एट्रॉसिटीज़ रही होंगी, उस समय बारबरिटीज़ रही होंगी, उस समय इस्लाम को स्प्रेड करने के एफर्ट्स रहे होंगे, उसको अलग रखा और आपने समझाया कि किस तरह से। अब समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो बार बार परपेचुएट किया जाता है कि फॉरेन रूल फॉरेन रूल, तो जाहिर सी बात है हिंदुस्तान में हिस्ट्री ऑफ कन्वर्शंस भी हैं, बहुत से जो मुसलमान हैं उनमें बहुत बड़ा तबका है, इनफैक्ट मेजॉरिटी तबका वही है जो यहीं के इसी ज़मीन के लोग हैं जो इस्लाम में कन्वर्ट हुए किसी कारण से। हिंदू समाज में उनके जो पूर्वज थे उनको हिंदू समाज में शायद ठीक जगह नहीं मिली, अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिले, उनका एक्सप्लॉयटेशन हुआ होगा, उनको रेस्पेक्ट नहीं मिला होगा, बहुत सारे कारण हैं, उसमें मैं नहीं जाना चाहता हूँ। आज के कॉन्टेक्स्ट में जो एक इंटीग्रेटेड सोसाइटी है उस पर क्या असर पड़ता है अगर हम बार बार परपेचुएट करें फॉरेन रूल, हज़ार साल की फॉरेन रूल, बारह सौ साल की गुलामी, हम लोग गुलाम रहे, तो क्या असर पड़ता है और जो हिंदुस्तान का जो कंटेम्प्रेरी मुसलमान है उसके दिमाग में क्या असर पड़ता है?
दोनों बातें हैं। देखिए, मैं एज ए हिंदू बहुत ह्यूमिलिएटेड फील करूँगा कोई यदि मुझे कहे कि आप बारह साल से गुलाम थे, मुझे ही बहुत बुरा लगेगा, क्यों मैं गुलाम था बारह सौ साल से।
जी। जी।
तो मैं तो ब्रिटिश काल में भी समझूंगा मैं गुलाम कभी नहीं रहा, क्योंकि मैंने हमेशा प्रोटेस्ट किया, लड़ते रहे।
हम लड़ते रहे। जी।
तो ठीक है वो पावरफुल हो गया, लेकिन हम तो लड़ते रहे। तो ये तो इनके अपने फ्रेम के ही कॉन्ट्रडिक्शन में है कि आप इतना बड़ा, इतनी बड़ी संस्कृति है और आप कहते हैं मैं हज़ार साल तक गुलाम रह गया, ये कैसे हो सकता है।
जी।
दूसरी बात है कि जो दूसरे लोग हैं वो लोग फिर थ्रेटेंड फील करते हैं, वो लोग फिर, क्योंकि ये डिस्कोर्स सिर्फ इतिहास का डिस्कोर्स नहीं है, ये कंटेम्प्रेरी टाइम का डिस्कोर्स है।
जी। जी। बिल्कुल।
और आप इस वक्त
और आज बोला जा रहा है क्योंकि आज हमें फ़ायदा लेना है इसका।
बिल्कुल, आप इस वक्त वो अदरनेस क्रिएट करना चाह रहे हैं, जिस अदरनेस से इस समाज में इन बहुत बहुत कॉम्प्लेक्सिटीज़ हो सकता है, बहुत डर पैदा किया जा सकता है, क्योंकि आप जनतंत्र में हैं जहाँ मेजॉरिटी बहुत महत्व रखता है और आप मेजॉरिटी में हैं, और मेजॉरिटी ही नहीं है बल्कि ये मेजॉरिटी जब स्टेट कंट्रोल करता है तो स्टेट आज की तुलना में मुग़ल स्टेट से कहीं ज़्यादा पावरफुल है।
जी। जी।
वो आपके जीवन के मोस्ट प्राइवेट अफेयर में जा सकता है।
जी।
तो ये तो बहुत डर पैदा करेगा कि एक ऐसा स्टेट बन जाए जो स्टेट हमें बाहर का मान ले या हमें ये मान ले कि हम उसके गुलाम होने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, तो ये तो हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत ख़तरनाक होगा।
जी।
हमारे डेमोक्रेसी के लिए बहुत ज़रूरी ये है कि हम ये समझें कि हमारा पास्ट जो था वो क्या था, और पास्ट से हमें ये सबक लेना चाहिए कि हमारा फ्यूचर वैसा नहीं हो।
हम्म। जी।
और फ्यूचर वैसा नहीं हो तभी संभव होगा जब हम इंटीग्रेटेड रहेंगे, डेमोक्रेटिक स्पेस क्रिएट करेंगे, जहाँ भी वो डिफरेंसेस हमारे हैं भी यदि, तो हम नए इंस्टीट्यूशंस बनाएं ताकि उन डिफरेंसेस से हम बाहर निकल सकें।
जब हम इंटीग्रेटेड रहेंगे। जी। जी।
कहीं यदि ऐसी कोई चीज़ है जिसमें हम दोनों के बीच में इनसिक्योरिटी आ रही है, डिस्ट्रस्ट आ रहा है, तो अभी डेमोक्रेसी के का मतलब यही है कि उसमें ट्रस्ट हम बन क्रिएट करें, ट्रस्ट रिक्लेम करें।
कि उसको दूर करें। जी।
और भारत यदि सचमुच सुपर पावर बनना चाहता है तो इस बात पर ही डिपेंड करेगा कि हमारा जो मल्टीकल्चरल सोसाइटी है उसके अंदर ट्रस्ट हम कैसे क्रिएट करते हैं।
हमारी जो प्लूरलिज्म है वो बार बार रिफ्लेक्ट करनी चाहिए।
बिल्कुल, और उसमें ट्रस्ट पैदा होना चाहिए। यदि हमने डिस्ट्रस्ट पैदा कर दिया, सिर्फ डिस्ट्रस्ट की एक पूरी का पूरा एक लॉजिक होता है। वो डिस्ट्रस्ट पहले कम्युनिटी में शुरू होगा, फिर वो डिस्ट्रस्ट फैमिली में आएगा, फिर वो डिस्ट्रस्ट इंडिविजुअल में आ जाएगा।
जी।
और यदि डिस्ट्रस्ट इस तरह से फैलता रहा तो आप एज ए नेशन सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि कम्युनिटीज़ के बीच में ट्रस्ट लाना इस वक्त हमारे नेशन के सर्वाइवल के लिए बहुत ज़रूरी है और पावरफुल नेशन के लिए तो बहुत ज़रूरी है।
आपने बहुत अच्छी तरह से समझाया है कि हमको डिस्ट्रस्ट को ख़त्म करना पड़ेगा, कि नेशन एज को सरवाइव करने के लिए क्या करना पड़ेगा। तो ये जो फॉरेन रूल की जो नैरेटिव है इसको हमको ख़त्म करना पड़ेगा, इसको हमको कैंपेन करना पड़ेगा कि ये गलत किस्म का नैरेटिव है, इसका प्रचार नहीं होने दिया जाए। तो जी।
बिल्कुल, इवन जो ब्रिटिश रूल है, मान लीजिए, मैं तो ब्रिटिश रूल को भी ऐसे देखने को तैयार हूँ कि ठीक है ब्रिटिश रूल रहा, वो हमारा पास्ट रहा है, उसमें हमने बहुत कुछ सीखा है, हमने एक पूरा नया फिलॉसफी जनरेट किया उस स्ट्रगल के दरमियान, उस स्ट्रगल का हमें मौका मिला चाहे जिस भी कारण से हो, और उस स्ट्रगल में हमने इतने बड़े बड़े चिंतक पैदा किए और बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर हमारे पास आए, कैपिटलिज्म का वो स्वरूप आया जो दुनिया भर में फैला हुआ था उस वक्त, तो हमने वो भी सीखा और अब हम उससे बाहर निकले।
जी। जी।
आज़ादी का मतलब ये है कि गुलामी की मानसिकता से बाहर निकलें। जब तक हम अपने गुलामी गुलाम होने की बात को दोहराते रहेंगे तब तक हम गुलाम एक्चुअली बने ही रह जाएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत बड़ी बात कही maninder nath thakur जी ने कि आज़ादी का मतलब ये है कि हम मानसिक तौर पे अपने आप को गुलाम ना माने और बार-बार अगर हम गुलामी का की बात करते रहेंगे तो हम कभी सही मायने में आज़ाद नहीं हो पाएंगे। धन्यवाद।